तो हे गाइस, कैसे हो आप सब। आज के वीडियो एकदम क्रेजी होने वाले है क्योंकि बीएमपीएस में हमको कुछ ऐसा देखने को मिला जो कि लिटरली आज तक BGMI में देखने को नहीं मिला था। एंड साथ ही में गाइस हम लोग काफी सारी चीज के बारे में बात करेंगे like Scout, Jonathan, Dobby, Snax, Regaltos, Neo and many more. तो फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस हम लोग बात करने वाले हैं BGMI Player के बारे में जिनको बीएमपीएस के लाइव स्ट्रीम पर LIVE BAN कर दिया गया। लिटरली गाइस एक मोमेंट में वो प्लेयर की फायर चल रही होती है, नेक्स्ट मोमेंट पे उसको स्क्रीन पर ही फ्रीज कर दिया। इसके बाद वो एकदम से स्क्रीन पर मूव भी नहीं कर पा रहे थे। एंड साइड में हमको ये चीज देखने को मिली, ये प्लेयर को बैन कर दिया गया है for violating the user agreement. And यहाँ पर गाइस हम लोग बात कर रहे हैं टीम एनआईवाई के प्लेयर मिकी के बारे में। अब ऑब्वियसली गाइस ये चीज के बारे में लाइव स्ट्रीम पर तो कास्टर्स नहीं बोल पाए, बट उनका कुछ ये रिएक्शन था।
एनआईवाई माइकी वहां पर मौजूद है, पर ये क्या हुआ, घोस्टी को उन्होंने नॉक कर दिया और अब एनआईवाई वैसे भी उनके खिलाड़ी बहुत ज्यादा दिक्कतों पर है और माइकी चलिए उनको भी एलिमिनेट किया गया के फोर्टी सेवन के द्वारा। और
और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं टीम GodLike के प्लेयर SIMPP के बारे में, जिसके रिलेटेड Jonathan एंड एडमिनो भी रिएक्ट किए। तो बेसिकली क्या हुआ कि जो टाइम पर SIMPP आज लाइव स्ट्रीम कर रहे थे उनकी बढ़िया वॉचिंग चल रही थी, तो कुछ लोग चैट में स्पैम करने लगे कि पोल डालो, बेसिकली ये बोलते हुए कि ये FAKE Watching है एंड पोल डालो, उसे प्रूव हो जाएगा कि ये FAKE Watching है या फिर नहीं। एंड इसके बाद गाइस SIMPP पोल भी डाले थे, बट ये चीज पर मैं आपको Jonathan एंड एडमिन का रिएक्शन भी दिखाता हूँ, देखिए।
हाँ एक सेकेंड, are you अब बॉट डालता हूँ और यस और नो डाल देता हूँ।
क्या हो गया?
बहुत लोग स्पैम कर रहे थे कि ये बॉट वॉचिंग है, तो मैंने पोल डाल दिया।
अरे यार
कितनी वॉचिंग आ रही तेरी जो बॉट वॉचिंग बोल रहे हैं?
अठारह हजार आ रही है। चिकन लो बे, चिकन।
तो इसके बाद गए जो वो पोल डाले थे उसमें 9 मिनट के अंदर ही 10,000 वोट्स आ चुके थे, which means ये FAKE Watching नहीं थी। और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं Scout के रिलेटेड। तो ट्विटर पर गाइस आज हमको एक ट्वीट देखने को मिला, आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो Scout ओपी नेम अकाउंट से, बेसिकली जहां पर वो हार्ट ब्रेक इमोजी डाले हुए हैं। एंड you won't believe ये ट्वीट पर गाइस 37,000 व्यूज हैं। But let me tell you guys ये एक फेक अकाउंट है, Scout के किसी पैरोडी अकाउंट ने ये डाला है। एंड you won't believe कि ट्विटर ये चीज का लोगों को नोटिफिकेशन तक भी भेज रहा था। जिसके बाद गाइस Scout की टीम के एक मेंबर थे भाई एनबी इस पर ये लिखे एक मोमेंट को तो भाई मेरे को भी ऐसा लगा कि ये रियल अकाउंट से किया गया है। एंड साथ ही में गाइस अगर कुछ कमेंट्स की भी बात करें तो लोगों को यकीन हो गया कि ये Scout नहीं किया है, मतलब पता ही नहीं क्या चलता रहता है भाई ट्विटर पे। और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं बीएमपीएस के एक ऐसे मोमेंट के बारे में जो कि शायद आज तक आपने भी नहीं देखा होगा। तो गाइस आज के एक मैच में जोन ऐसी जगह पर बना था जहां पर कोई भी प्लेयर नहीं जा सकता था। मैप आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो जहां पर फर्स्ट ऑफ ऑल सारे प्लेयर बाहर ही दिख रहे हैं एंड वो टाइम पर जितनी भी टीम बची हुई थी सबको हील बैटल करना पड़ा। आप अभी स्क्रीन पर देख सकते हो। ये चीज को देखकर कास्टर्स भी थोड़ा शौक हो गए थे। अब देखिए,
मुझे ऐसा क्यों लग रहा है कि पहली बार ऐसा होगा कि प्ले जोन के अंदर कोई नहीं पहुंचेगा और सब एलिमिनेट हो जाएंगे।
क्योंकि जाने का आपके पास मौका ही नहीं है। आप बस मैप देखिए कि वो जहां पर गमला बॉय दिखाई दे रहे हैं, जहां पर वाइपर दिखाई दे रहे हैं, वो एक लाइन है और मोक्ष कोशिश कर रहे हैं कि गाड़ी ऊपर चढ़ाई जाए, आप नहीं चढ़ा सकते।
नहीं जाएगी।
और एयर ड्रॉप को तो देखिए, वो भी सर्कल के अंदर। आईकू बीएमपीएस 2024, क्या खतरनाक माहौल चल रहा है।
एंड इसके बाद गाइस फाइनली ये जोन बना था, जिसके बाद कारपेट टाइम यहाँ से चिकन डिनर निकाल लिए। वैसे गाइस बीएमपीएस के बारे में बात कर रहे हैं तो अनफॉर्चुनेटली स्नैक्स की टीम बीएमपीएस से बाहर हो गए हैं, जिसके बाद फर्स्ट ऑफ ऑल उनकी तरफ से हमको एक मैसेज देखने को मिला जहां पर वो ये लिखे, आप सबके सपोर्ट के लिए thank you, I know आप लोग जो चाहते थे वो नहीं हो पाया, बट जैसा कि आपको पता है कि giving up is not my thing, तो यहाँ से मैं कुछ इंप्रूव ही करूंगा, it is not the end, just a pause until next time. And already guys आपको पता ही होगा स्नैक्स हमको कितने दिन बाद ई स्पोर्ट में देखने को मिले थे, तो ये चीज को देखते हुए फर्स्ट ऑफ ऑल गोल्डी भाई उनको अप्रिशिएट किए, आप देखिए।
I am very proud of Snax and what what he has done, his dedication, his perseverance, नई टीम लेके नए प्लेयर्स के साथ इतना अच्छा खुद का परफॉर्मेंस देना विदाउट एनी एक्सक्यूजेस दिखाता है कि बंदे को कितना सीरियसनेस है, just not for the sake of audience wanting him to do it, but he wants to do it from his heart. मतलब चाहे भाई वो क्वालिफाई होना हो, मेरे लिए उसके दिल में एक वो इज्जत है कि बंदे ने अपना कंटेंट पे भी फोकस रखा। Discipline, he is a discipline guy मतलब यार, and discipline comes over everything. मतलब उसकी लाइफ में जो भूख है ना, which will take him, वो कहीं भी रहे, that guy will kill it. मतलब उसकी लाइफ में इतनी भूख है ना।
एंड इसके बाद गाइस गोल्डी भाई बात किए स्नैक्स की न्यू टीम को भी लेकर, आप देखिए।
I personally make sure कि स्नैक्स के लिए कोई अच्छी सी टीम में अच्छा सा स्पॉट बने।
और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं GodLike Dobby के रिलेटेड। तो गाइस मोबाइल गेमर्स के रिलेटेड कुछ लोगों की थिंकिंग के बारे में तो आपको पता ही होगा, हमने पास में भी इसके बारे में बात करी है, जहां पर कुछ लोग ये बोलते हैं कि mobile players are not real gamers. तो कल क्या हुआ कि एक जगह पर एक जन ये कमेंट किए थे, गेमर नो मजाक यस, मोबाइल प्लेयर्स कभी भी गेमर नहीं कहलाए जाएंगे। अब ऑब्वियसली गाइस ये काफी बेवकूफी वाला कमेंट है, तो ये चीज पर रिप्लाई करते हुए डॉबी ये लिखी, एक फॉर्मर ई स्पोर्ट एथलीट होने के नाते मैं तुमको बोल रही हूँ कि ऐसा मत बोलो, ये काफी प्लेयर्स के लिए एक डिसरिस्पेक्टफुल चीज है जिन्होंने इंडिया को रिप्रेजेंट किया है इंटरनेशनली। तो गेमिंग गेमिंग है भाई, फिर चाहे हम मोबाइल की बात करें या फिर पीसी एंड कंसोल की। Then further ये चीज पर बात करते हुए अपने ब्रॉडकास्ट में ये लिखी, ये सब कुछ काफी डिसरिस्पेक्टफुल है मोबाइल गेमिंग के लिए, क्योंकि इतने सारे एथलीट मोबाइल गेमिंग में हमारी कंट्री को प्राउड फील करवाए हैं। एक डिवाइस के गेम पर किसी भी गेमर को जस्टिफाई नहीं किया जाना चाहिए। तो या गाइस आप ये सब के बारे में क्या सोचते हो मेरे को कमेंट्स में जरूर बताना। नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं नियो के बारे में। तो प्रीवियस एक वीडियो में गाइस मैंने आपको बताया था जहां पर नियो ये रिवील किए थे कि उनके अब हमको एक नई टीम देखने को मिलेगी जिसके लिए घातक भाई भी उनकी हेल्प कर रहे हैं। तो आज ये चीज पर फर्दर अपडेट देते हुए वो ये कहे कि जितने भी ऑनलाइन टी वन टूर्नामेंट्स होते हैं हम लोग उसमें स्लॉट लेंगे एंड ऑब्वियसली हम लोग प्लेयर को सैलरी तो नहीं दे पाएंगे, बट मैं उनके लिए और ढूंढूंगा। एंड जो भी नेक्स्ट ऑफिशियल टूर्नामेंट होने वाला है हम लोग उसके लिए प्रैक्टिस करेंगे, जिसके लिए ऑलरेडी हमको आठ नौ महीने मिल चुके हैं। तो या अब हम लोग प्रॉपर ग्राइंड करने वाले हैं। और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं बीएमपीएस के राउंड टू के बारे में। तो गाइस राउंड वन के सारे मैचेस खत्म हो चुके हैं एंड 128 टीम में से 64 टीम्स एलिमिनेट हो गए हैं एंड बाकी बची हुई जितनी भी 64 टीम्स है वो हमको राउंड टू में देखने को मिलेंगे। बट राउंड टू के लिए इस बार नई तरीके से ग्रुप बनाए जाएंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल जिसके बारे में स्पिरो ये कहे,
तो अब कल ना एक बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रीम होने वाली है जहाँ पे ग्रुप ड्रॉज होंगे पहली बार BGMI के अंदर, यानी कि पर्ची निकाली जाएगी बेसिक भाषा में।
और उस पर्ची के हिसाब से आपको ग्रुप्स अलॉट किए जाएंगे। It's going to be fun, बहुत सारे रूल्स हैं इस चीज़ के। तो
तो काफी लोग गाइस इसके बाद उनको ये लिखने लगे कि भाई ऐसे तो सारी टॉप टीम्स एक ही ग्रुप में आ सकती है, तो ये चीज पर भी वो बात किया कि ऐसा क्यों नहीं होगा, आप देख लो।
डोंट वरी गाइस, सारी टॉप टीम्स के एक ही ग्रुप में होने के चांसेस बहुत कम है, बिकॉज चार पॉट्स बनाए जाएंगे जिसमें पॉइंट्स टेबल के हिसाब से टीम्स को डाला गया है। लाइक फर्स्ट पॉट में होंगी टॉप सोलह टीम्स, उसके बाद होंगी सत्रह से बत्तीस एंड सो ऑन। सो पहले आखिरी पॉट में से सोलह टीम्स को पिक किया जाएगा। जैसे पहली पर्ची में जो आया वो ग्रुप ए में गया, सेकंड में जो आया ग्रुप टू में, थर्ड में जो आया ग्रुप थ्री में और फोर्थ में जो आया ग्रुप फोर में, और फिर दोबारा से ये रिपीट होगा। तो इक्वली विभाजित होंगी पॉइंट्स टेबल के हिसाब से। सो लेट्स सी कौन कहाँ जाता है।
एंड गाइस बीएमपीएस के बारे में बात कर रहे हैं तो एज ऑफ नाउ जो भी हमको बीएमपीएस की तरफ से ओवरऑल स्टैंडिंग देखने को मिली थी वहां पर टीम तमिलाज है हैशटैग सिक्सटी सेवन पोजीशन पर, विच मींस वो लोग बीएमपीएस से एलिमिनेट हो गए हैं। एंड टीम तमिलाज के बारे में गाइस ऑलरेडी आपको याद होगा BGMS में हमको इनकी तरफ से काफी बढ़िया परफॉर्मेंस देखने को मिली थी, ये लोग हैशटैग थ्री आए थे। एंड इनफैक्ट ये मैच इससे पहले मेजी भी इनके बारे में ये लिखे थे कि team Tamilaz winning BMPS twenty twenty four, but guys मेजी कुछ ट्वीट किया एंड उसका उल्टा ना हो। एंड ये चीज वो खुद भी अनाउंस किए थे जब कोई एक जन उनसे ये पूछे थे कि ओल्ड पनौती मेजी कब देखने को मिलेगा, जिस पर वो ये लिखे थे सून। अब इसके बाद गाइस मेजी की तरफ से हमको एक और ट्वीट देखने को मिला, वो ये लिखे रिटायरिंग, बेसिकली सेइंग कि भाई मेरा हो गया ये सबसे, मैं रिटायर कर रहा हूँ। और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं गॉड लाइक कमलजीत के बारे में। तो गाइस पास का आपको पता होगा ये टीम गॉड लाइक के मैनेजर थे, बट इसके बाद इनके बारे में हमको ये सुनने को मिला था कि अभी करंटली ये गॉड लाइक मैनेजमेंट में नहीं वर्क कर रहे हैं। तो यही चीज के बारे में वो बात किए, वो क्यों लेफ्ट किए, अब देखिए।
भाई आपने गॉड लाइक मैनेजमेंट क्यों छोड़ा? Because I was done and dusted, I wanted to try something new. जैसे हमारे लंगोटी भाई ने छोड़ा ना, सेम। देखो अभी भी भाई के दिल में अभी भी दिल से गॉड लाइक है लंगोटी के, मेरे को पता है।
एंड इसके बाद गाइस वो S8uL के बारे में भी बात किए थे, आप देखिए।
गाइस S8uL कैसे लगता है आपको? मेरे को तो भाई बहुत बढ़िया लगती है, I love them.
और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं रेगल्टोस के बारे में। तो गाइस एट बिट मामा के चैनल पर हमको एक वीडियो देखने को मिली चाय पे चर्चा एपिसोड वन, जहां पर हमको रेगल्टोस देखने को मिले। तो रेगल्टोस बात की उनके ई स्पोर्ट्स के बारे में, क्योंकि ये वाले बीएमपीएस में वो हमको काफी टाइम बाद देखने को मिले, तो इस पर उनका क्या रिएक्शन है आप देखिए।
ये आपको ये जो जर्नी अभी तो आपकी जो है एक बहुत ही अनकन्वेंशनल वे में जो है एंड हो गई, तो आपको कैसा लगा ये?
हम्म। भाई ऑब्वियसली यार बहुत तीन साल बाद खेल रहे थे हम ऑफिशियल, और पहला मतलब बहुत बड़ा फेलियर रहा है।
हाँ।
तो हाँ फेलियर मतलब फेलियर मतलब वो बोलेंगे ना सीख रहा हूँ तो अभी सीख ही रहा हूँ, तो हारा नहीं हूँ, नेक्स्ट टाइम सीख के कुछ करूँगा।
हाँ अच्छा, आपको ये फेलियर लगता है? ठीक है, ठीक है,
पहली बात तो टीम की थोड़ी सी मेरी लेफ्ट राइट हो गई, गलत थोड़ा हो गया, क्यों मतलब बहुत मेजर सिक्स मैन लाइनअप था, उसमें दो प्लेयर्स ने एंड मोमेंट पे लेफ्ट राइट कर दिया, तो प्लेइंग फोर कोई और रखना पड़ा, उसके बाद भी बीटी हो गई, तो इसलिए नेक्स्ट बार टीम जो ऐसी रखूँगा जो प्रॉपर फर्म हो।
हाँ। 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 हाँ, अच्छे से ढूंढी जाएगी। ठीक है, करेक्ट।
एंड इसके बाद गाइस मामा उनसे ये पूछे थे कि पबजी मोबाइल वर्सेस BGMI के बारे में आपको क्या लगता है। तो वहां पर गाइस वो बात किए थे मेटा के बारे में, जो कि पहले काफी जल्दी चेंज हो जाता है एंड अभी नहीं हो रहा है, क्योंकि करंट मेटा के गाइस अगर हम लोग बात करें तो काफी टाइम से हमको डीबीएस का मेटा ही देखने को मिल रहा है। आप देखिए रेगल्टोस क्या कहे।
पबजी के टाइम पे जो स्पोर्ट्स चलता था भाई, पबजी के टाइम पे आई थिंक जब चलता था तो वहाँ पे मेटा चेंज होते रहते थे कि आज डीएमआर का मेटा है तो आज स्प्रे का मेटा है, स्नाइपर का मेटा है, तो वो टाइम टाइम चेंज होता रहता था और जोन मेटा भी चेंज होता था।
हाँ। हाँ। हम्म, हाँ।
अभी क्या है ना, अभी वेट करते हैं लोग कि अब मेटा चेंज कब होगा, तो वो सेम स्किल सेट।
हाँ।
तो उस टाइम ऐसा था ना कि कोई प्लेयर आना चाहेगा ना तो वो आ सकता था।
हाँ। हाँ।
अभी क्या है ना, अभी बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस लगेगी और मेटा चेंज हो तो फिर बोर भी हो जाता है, सैचुरेट हो जाता है।
हाँ। बोर भी हो जाता है।
तो फिर एक वो है सेकंड हैकर बहुत सारे, मतलब बहुत ही सारे हैं।
हाँ।
अभी भी एक प्लेयर था जो चल पड़ा कोई तो मैं शायद नाम पड़ा।
बीजे बीएमपीएस में।
ट्विटर पे देखा था। हाँ। तो ये हैकर एक बहुत ज़्यादा बड़े रीजन है।
और गाइस नेक्स्ट हम लोग बात करने वाले हैं Owais एंड Carnival Gaming के बारे में। तो गाइस BGMI के टाइम पर तो मैंने आपको बताया था जहां पर कार्निवल के Owais हमको कोच देखने को मिले थे। तो इसके बाद आज वापस से वो हमको Carnival Gaming बूट कैंप पर देखने को मिले। इवन दो वो एक दूसरी टीम ज्वाइन कर चुके हैं, तो काफी लोग उनसे पूछ रहे थे भाई अब क्या कर रहे हो आप Carnival Gaming बूट कैंप पर, जिस पर वो ये कहे
ये तो सीजी का बूट कैम्प है। यस ये सीजी का बूट कैम्प है, मैं यहाँ आया हूँ स्ट्रीम करने। पूरी स्टोरी बताओ। अरे मैं कल स्ट्रीम करने वाला था तो मेरा पीसी का मॉनिटर में पता नहीं कुछ दिक्कत होने लग गई, इस वजह से स्ट्रीम नहीं कर पाया। अरे भाई मैं सिर्फ स्ट्रीम कर रहा हूँ, लोगों ने मेरे को BGMI खत्म होते ही निकाल दिया था।
अरे हम लोग ना फिर स्पोर्ट्स कर रहे हैं, इसको कोच।
एंड गाइस Owais बात कर रहे हैं तो एक जन उनको ये भी लिखे कि भाई आपकी एक BGMI की दूसरी टीम है आप Carnival Gaming के हमको कोच देखने को मिले थे, क्या ये चीज से स्ट्रेटेजी वगैरह रिवील नहीं होती? तो इस पर Owais ये कहे
मैं ये सब नहीं सोचता हूँ। मेरा ऐसा है जब मैं जो चीज़ करता हूँ वो उसका हंड्रेड परसेंट देता हूँ, चाहे कोच हो चाहे प्लेयर हो चाहे आईएल हो चाहे जो भी जो रोल पे भी जाऊँ मैं अपना हंड्रेड परसेंट देता हूँ।
तो बस गाइस फिलहाल के वीडियो में इतना ही था। वीडियो पसंद आए तो गाइस वीडियो को लाइक जरूर कर देना एंड मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।